बहुत कुछ सीखने को मिला हम काफी यातरी हैं उनमें से शायद कोई भी ये ना कह पाए शुरुआत में कि हमें इतना हिंदुस्तान की जनता से सीखने को मिलेगा हर प्रदेश ने कुछ ना कुछ नेया सिखाया किसानों ने मजदूरों ने छोटे वियापारियों ने माताओं बेहनों ने बच्चों ने अपनी दिल की बात रखी अपना दर्द रखा किसानों ने हमें देश की पॉलिसियों के बारे में बताया छोटे वियापारियों ने जी एस्टी के बारे में नोट बंदी के बारे में कोविट में क्या हुआ क्या होना चाहिए था सब कुछ हमें बताया समझाया अलग अलग भाशाएं हैं अलग विचार हैं अलग हिस्ट्री है अलग इतिहास है मगर सब एक साथ मिलकर महबबत के साथ इस देश में रहते हैं जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में हम महबबत की दुकान खोलने निकले थे और और देखने को मिला कि लाकों करोडों लोगों ने इस देश में महबबत की दुकाने खोली हैं हर प्रदेश में सरकों पे बारिश में गर्मी में सर्दी में हमें ये देखने को मिला देश के सामने कठिनाई जरूर हैं लोग तंत्र पे आकरमन हो रहा है उस बात को आप सबसे बहतर समझते हो यात्रा से पहले हमने पार्लिमेंट में मुद्ध उठाने की कोशिश की लोग सबा में राज़ सबा में हमने भाषन देने की कोशिश की नोट बंदी पे गलत जी एसटी पे किसान बिल पे जो चाइना हिंदुस्तान की जमीन ले गया है दो हजार स्क्वेर किलोमेटर ले गया है उस पे मगर हमें लोग सबा में बोलना नी जिया जैसे हम बोलने की कोशिश करते थे माइक आफ कर दिया जाता था मैंने भाषन के शुरुआत में आप सबसे कहा प्रेस के हमारे जो मित्र हैं उनका यहां मैंने स्वागत किया मगर इनका भी काम लोगतंत्र की रक्षा करने का होता है टीवी पे अकबारों में मैगजीन में सच्चाई रखने का इनका काम होता है पिछले प्रेस कॉन्फरेंस में मैंने इनसे सवाल पूछा प्रेस वालों से सवाल पूछा आम तोर से यह पूछते हैं मैंने पूछा भईया एक बात बताओ आप नरेंद्र मोदी जी का 24 गंटे दिखाते हो आप अश्वरिया राय जी की बात करते हो अक्षे कुमार की बात रखते हो आप महंगाई की बात क्यों नहीं रखते हो आप बेरोजगारी की बात क्यों नहीं रखते हो जो जम्मू कश्मीर में गरीब लोगों से उनकी जमीन जो छीनी जारी है वो हमें मीडिया में क्यों नहीं दिखाई देता जो कश्मीरी पंडितों के साथ यहां सरकार अन्याय कर रही है आज सुबह मेरे साथ मेरे से मिलने एक डेलिगेशन आया और उन्होंने अपनी बात रखी मैं हैरान हो गया उन्होंने कहा और मैं मीडिया के सामने ये कहना चाहता हूँ उन्होंने मुझसे कहा कि जब उनका डेलिगेशन लेफ्टेनन्ट गवनर के पास गया तो लेफ्टेनन्ट गवनर ने उनसे कहा कि तुम्हें भीक नहीं मागनी चाहिए ये देखिए लेफ्टेनन्ट गवनर ने कश्मीरी पंडितों के डेलिगेशन को कहा कि आपको भीक नहीं मांगनी चाहिए लेफ्टेनन्ट गवनर जी ये भीक नहीं मांग रहे हैं ये अपना हक मांग रहे हैं और अगर आपको कुछ करना चाहिए तो आपको इनसे माफी मांगनी चाहिए यहां पे जम्मू कश्मीर में मैं आया अभी जम्मू में चल रहा हूँ और यहां पे आपके लोग मुझसे मिल रहे हैं माताएं बहने युवा बच्चे किसान सब मिल रहे हैं यहां आते हैं सड़क पे आते हैं मेरे साथ चलते हैं और अपनी दिल की बात रखते हैं दो तीन चीजे में जो वो मुझे कह रहे हैं मैं आपको कहना चाहता हूँ वो आप जानते हो मगर मैं दोरा देता हूँ सबसे पहले मुझे कहते हैं कि जम्मू में जो पहले अभी आता हूँ बेरोजगारी के बारे में बोलता हूँ कहते हैं कि जो पहले जम्मू के लोग वियपार करते थे, जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर के लोग चलाते थे, आज बाहर के लोग जम्मू और कश्मीर को चला रहे हैं। और हमारा जो हक है हमारी जो आवाज है उसको अड्मिनिस्ट्रेशन सुनता नहीं है सारा का सारा ट्रेड बाहर के लोग कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के लोग देखते रहे गए पहली बात दूसरी बात हिंदुस्तान में सबसे जाधा बेरोजगारी सबसे जाधा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में है और जम्मू में है तो यहां पर स्टूडन्स पढ़ाई करते हैं कोई एंजिनियर बनना चाहता है माता पिता शिक्षा के लिए पैसा देते हैं कोई डॉक्टर बनना चाहता है कोई लॉयर बनना चाहता है कोई आर्मी में जाना चाहता है पढ़ाई करने के बाद पता लगता है कि इस प्रदेश के लोग प्रदेश के युवा लॉयर डॉक्टर एंजिनियर नहीं बन सकते हैं पहले एक और रास्ता था आर्मी का रास्ता था वो भी आज बंद कर दिया है बीजेपी के लोग नई योजना लाएं हैं अगनिवीर योजना लाएं हैं और इनको जो आर्मी का इतोस है इनको वो ही नहीं समझ आया है देखिए किसी भी काम में किसी भी काम को सीखने में कम से कम साथ आठ साल लगते हैं है सही बात है है सही है कि आप खाना पकाती है कि खाना पकाती है आपको कितने साल लगे खाना पकाने में कितने साल लगे आपको 7-8 साल लगे मतलब Expert आप 7-8 साल में बनी नई तो किसी भी काम में 7-8 साल लगते हैं Army जो है एक परिवार है जो सेना लड़ती है वो रिष्टे के बल पे लड़ती है सेने के बीच में जो रिष्टा होता है उसके बल पे लड़ती है वो रिष्टा एक दो साल में बनता ही नहीं है वो रिष्टा उस रिष्टे को बनने के लिए मजबूत होने के लिए कम से कम साथ आठ साल लगते हैं यहρι जो बीजेपी के लोग हैं इनको यह बात समझ नहीं आई यह सोचते हैं कि आर्मी की ट्रेनिंग छे महिने में हो जाएगी जो सीकना है वो छे महिने में हो जाएगा बिल्कल नहीं आर्मी में सालों लगते हैं एक सैनिक को तियार करने के लिए सालों लगते हैं उस सेनिक और दूसरे सेनिकों के बीच में रिष्टा बनाने के लिए तो यह अगनिवीर योजना जो है यह हिंदुस्तान की सेना को कमजोर करने की योजना है और यह बिचारे जो हमारे आर्मी के लोग यह कह नहीं सकते है मगर मैं जानता हूँ अगर इनसे पूचा जाए तो यह सारे के सारे कहेंगे कि यह अगनिवीर योजना के खिलाफ है अगनिवीर योजना गलत है तो वो रास्ता जो था वो भी बंद कर दिया इन लोगों ने पहले युवा आर्मी में जाता था पंद्रा साल की उसकी सर्विस होती थी उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी अगनिवीर योजना में चार साल की सर्विस होगी उसके बाद सेनिकों को घड बेज दिया जाएगा उनको कोई पेंशन नहीं मिलेगी तो यह जो देश का आर्मी के साथ रिष्टा है इस से खिलवार कर रहे हैं देश ने कहा था देश हर सेनिक से कहता है कि हम आपसे पंद्रा साल मांगते हैं उसके बाद हम आपकी पूरी जिंदगी आपको पेंचन देंगे आपकी इज़त करेंगे आपकी रिस्पेक्ट करेंगे आपकी रक्षा करेंगे तो ये अगनिवीर योजना जो पहले युवाओं के लिए एक रास्ता था ये भी इन्होंने बंद कर दिया बेरोजगारी क्यों आ रही है क्योंकि सरकार चुने हुए दो-तीन उद्योग पतियों के लिए काम कर रही है ये देखो आपका पूरा का पूरा वियापार जो भी आप करते हो सारा का सारा उन्ही दो-तीन उद्योग पतियों के हाथ चला जाएगा सचा ही है और नरेंद्र मोधी जी ने आपसे कहा आपसे कहा था कि देखिए नोट बंदी काले धन के खिलाफ योजना है कालाधन मिट गया गया नहीं मिटा न भाईयों और बेहनों नोट बंदी और गलत GST योजना है नहीं है ये हतियार है ये छोटे भी अपारियों को स्मॉल और मिडियल साइज बिजनस वालों को मारने के खतम करने के हतियार है और सचाई ये है कि इस देश को रोजगार सिर्फ ये लोग दे सकते है ये जो दो तीन बड़े उद्योग पती हैं ये देश को रोजगार दे ही नहीं सकते किती भी कोशिश कर ले ये नहीं दे सकते है तो इन्होंने क्या किया नरेंद्र मोधी जी और बीजेपी ने क्या किया जो इंदुस्तान की रीड की हड़ी है जो रोजगार देने वाली रीड की हड़ी है छोटे भी अपारी स्मॉल और मीडियम बिजनस इस रीड की हड़ी को इन्होंने तोड़ दिया है इसी लिए आज पूरे देश में सिरफ जम्मू कश्मीर में नहीं पूरे देश में बेरोजगारी फैल रही है आप दूसरा सवाल पूछोगे महिंगाई इतनी क्यों बढ़ रही है वही कारण है पूरा का पूरा धन हिंदुस्तान का दो-तीन उद्योग पतियों के जेब में जा रहा है पहले पेट्रोल का दाम क्या होता था आज कितना है सो रुपे तो जब आप आपके जेब में से जो पचास रुपे निकल रहे है वो कहा जा रहे है हवा में तो गाइब नहीं हो रहे कहीं ना कहीं तो जा रहे होंगे क्या वो छोटे वी अपारियों की जेब में जा रहे हैं नहीं किसानों की जेब में जा रहे हैं क्या नहीं बेरोजगार युवाओं की जेब में जा रहे हैं क्या नहीं यह गैस सिलिंडर के दम बढ़ रहे हैं उसका पैसा कहा जा रहा है वो भी तीन चार लोगों के पास अभी यहाँ पे आपका सेव आते हैं सेव बिखते हैं फाइदा किसको जाएगा देख लेना तो पूरा का पूरा धन देश का पूरा का पूरा धन तीन-चार लोगों के हाथ में जा रहा है और बाकी हिंदुस्तान बेरोजगारी महंगाई का सामना कर रहा है इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से कश्मीर तक शुरू की और इसमें आपने हमारी जबर्दस मदद की है आप यह मत सोचिए कि 3500 किलोमेटर चलना असान है यह असान काम नहीं है जब हमने शुरू किया था हमने सोचा कि यह देखो काफी मुश्किल काम है मगर चलने के बाद पता लगा यह तो असान है कोई मुश्किल नहीं है इसमें इतना इतनी मदद आपने की हमारी मैं आपको बता रहा हूँ सुबह हम उठते पांच बज़े सुबह उठते थे अब यहां पे सिक्योरिटी वालों ने कहाए कि साथ बज़े निकलना है मैं चाहता था छे बज़े निकल जाना चाहिए मगर इन्होंने का नहीं साथ बज़े निकलेंगे चिट्टी लिग दी तो मैंने एक्सेप्ट कर ली बात मगर हम निकलते थे सुबह पूरा दिन चलते थे 25-27 किलोमेटर बाद ऐसे लगता था कि पहला किलोमेटर चल रहे हैं ठकानी नहीं होती थे बिलकुल कि पूरा अपने पूरी मदद की पूरी शक्ति डाली प्यार दिया यात्रा को किसी को चोट लगती थी आप एकदम उठा लेते थे मदद करते थे काफी लोगों को चोट लगी हस्पताल जाना पड़ा आपने एकदम मदद की हमारे यात्री चलते हैं रेस्टरांट में ढाबे में खाना खाने जाते हैं उसे कहते हैं कि भाईया हम आपसे पैसा नहीं पैसा नहीं लेंगे आप भारत जोड़ रहे हो हमें आपका पैसा नहीं चाहिए यह देखो यह कह रहे हैं आज नहीं लिया पूरे देश में टमिल नाडू से केरला करनाटा महराश्ट्रा हर प्रदेश में जहां भी हम जा रहे हमारे यात्रियों से आप पूछिए रेस्टरांट में ढाबे में उनको पैसा नहीं देना पड़ता यह प्रेस वाले पूछते हैं राउल गांधी टी-शर्ट में क्यूं है राउल गांधी टी-शर्ट में क्यूं है आप इतना प्यार दे रहे हो इतनी मोहबद दे रहे हो कि में ठंड नहीं लग रही अब यह इनको बात नहीं समझाएगी आई नहीं सकती मैं आपको तारों पसीना आ रहा है मुझे अभी तो यह मुद्दे हैं और सबसे बड़ा मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा अंत में जो आपका स्टेट हुड का मुद्दा है उससे बड़ा कोई मुद्दा ही नहीं है तो आपका आपका हक पूरा पूरा हकें नों ने छीन लिया तो एकदम कॉंग्रेस पार्टी पूरा पूरा समर्थन आपको यो आपका state today उसको reinstate करने में पूरा हम दम लगा देंगे आपने आपने इतना प्यार दिया दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूं और अभी हम आपके साथ और चलेंगे आप से मिलेंगे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अच्छा अंत में ताराचंद जी, पिरजादा जी, मुलाराम जी और जो NC से National Conference से यहां लीडर्स आए हैं उनका भी मैं स्वागत करता हूं धन्यवाद, जैहिन